हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल logical JK में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज। आपका पहला प्रश्न है, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? A Andhra Pradesh, B Madhya Pradesh, C Assam, D Uttar Pradesh. आपका सही उत्तर है डी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा नौ राज्यों बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को स्पर्श करती है। साथ ही यह राज्य नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी साझा करता है। आपका अगला प्रश्न है, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? ए उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत, बी तैंतालीस प्रतिशत, सी दस दशमलव सात प्रतिशत, डी अठारह दशमलव छह प्रतिशत। आपका सही उत्तर है ए उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत। भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किमी है और अस्सी, बीस, अठासी वर्ग किमी क्षेत्र में वन फैले हुए हैं। भारत के कुल भूभाग के दस दशमलव छह प्रतिशत भूभाग पर पर्वत व कुल भूभाग में से अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत भूभाग पर पहाड़ियां और कुल भूभाग के सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत पर पठार पाए जाते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य है जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है? A Himachal Pradesh, B Bihar, C Jharkhand, D Jammu Kashmir. आपका सही उत्तर है सी झारखंड। कर्क रेखा, जिसे उत्तरी रेखा भी कहा जाता है, पृथ्वी पर अक्षांश का सबसे उत्तरी वृत्त है जिस पर सूर्य सीधे सिर के ऊपर हो सकता है। भारत में कर्क रेखा कैंसर लाइन एट राज्यों गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम से होकर गुजरती है। आपका अगला प्रश्न है, इंदिर पॉइंट का अन्य नाम है? A Parson point, B Lahir Ching, C Pygmalion point, D इनमें से सभी। आपका सही उत्तर है डी इनमें से सभी। आपका अगला प्रश्न है, भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? ए दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर, बी तीन हज़ार तैंतीस किलोमीटर, सी तीन हज़ार एक सौ तैंतीस किलोमीटर, डी तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। आपका सही उत्तर है ए दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। पूरी तरह उत्तरी गोलार्ध में स्थित भारत की मुख्य भूमि आठ डिग्री चार मिनट और सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट तथा सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। उत्तर से दक्षिण तक इसकी अधिकतम लंबाई तीन हज़ार दो सौ चौदह की मी और पूर्व से पश्चिम तक अधिकतम चौड़ाई दो हज़ार नौ सौ तैंतीस की मी है।
आपका अगला प्रश्न है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? A Nariman point, B Indira col, C Calimere point, D Indira point. आपका सही उत्तर है डी इंदिरा पॉइंट। आपका अगला प्रश्न है, भारत का पूर्वी समुद्री तट किस नाम से जाना जाता है? ए मालाबार तट, बी दीघा तट, सी कोरोमंडल तट, डी कोंकण तट। आपका सही उत्तर है सी कोरोमंडल तट। बंगाल की खाड़ी के साथ लगे भारत के पूर्वी तट को उत्तर में उत्तरी सरकार तथा इसके दक्षिणी भाग को कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। कोरोमंडल तट भारतीय उपमहाद्वीप का दक्षिण पूर्वी तटीय क्षेत्र है, जबकि उत्तरी सरकार बंगाल की खाड़ी के पश्चिमी किनारे पर स्थित एक संकीर्ण क्षेत्र है। भारत का पूर्वी तट पूर्वी घाट पर्वत श्रृंखला और बंगाल की खाड़ी के बीच स्थित है। पूर्वी घाट, जिसे महेंद्र रेंज के नाम से भी जाना जाता है, एक असंतुलित पर्वत श्रृंखला है जो भारत के पूर्वी तट के समानांतर चलती है। यह ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु राज्यों के साथ फैला हुआ है। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? A Jharkhand, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, D Gujarat. आपका सही उत्तर है बी उत्तर प्रदेश। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तट पश्चिमी तट का भाग नहीं है? ए मालाबार तट, बी कोरोमंडल तट, सी काठियावाड़ तट, डी कोंकण तट। आपका सही उत्तर है बी कोरोमंडल तट। आपका अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस प्रकार हुई है? ए मृदा निक्षेपण से, बी प्रवाल उत्पत्ति से, सी ज्वालामुखी उत्पत्ति से, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है बी प्रवाल उत्पत्ति से। लक्षद्वीप 36 द्वीपों का समूह है। ये समुद्र तटों और हरे भरे लैंडस्केप के लिए जाना जाता है। मलयालम और संस्कृत में लक्षद्वीप का नाम एक लाख द्वीप है। लक्षद्वीप अरब सागर पर प्रवाल उत्पत्ति से बना है। लक्षद्वीप भारत में एकमात्र कोरल द्वीप श्रृंखला है। आपका अगला प्रश्न है, भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? ए 6500 किलोमीटर, बी 6100 किलोमीटर, सी 6200 किलोमीटर, डी 6175 किलोमीटर।
आपका सही उत्तर है बी 6100 किलोमीटर। आपका अगला प्रश्न है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ए पाँच, बी छः, सी सात, डी आठ। आपका सही उत्तर है डी आठ। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? ए पश्चिमी Bengal, B Orissa, C Gujarat, D Rajasthan. आपका सही उत्तर है बी उड़ीसा। आपका अगला प्रश्न है, गारो, खासी एवं जयंतियां पहाड़ियां संरचना एवं उत्पत्ति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किसका भाग है? ए पूर्वोत्तर की पहाड़ी का, बी अराकानयोमा पर्वत का, सी प्रायद्वीपीय पठार का, डी हिमालय पर्वत श्रेणी का। आपका सही उत्तर है ए पूर्वोत्तर की पहाड़ी का। आपका अगला प्रश्न है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? ए तीन दशमलव दो प्रतिशत, बी दो दशमलव दो प्रतिशत, सी दो दशमलव चार प्रतिशत, डी दो दशमलव आठ प्रतिशत। आपका सही उत्तर है सी दो दशमलव चार प्रतिशत। भारत का भौगोलिक विस्तार बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो विश्व के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार तीन प्रतिशत है। भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है। भारत की स्थल सीमा रेखा लगभग पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक उत्तर दक्षिण की सीमा लगभग तीन हजार दो सौ किलोमीटर और अरुणाचल प्रदेश से कच्छ तक पूर्व पश्चिम सीमा लगभग दो हजार नौ सौ पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। आपका अगला प्रश्न है, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? ए गोवा से दमन, बी गोवा से मुंबई, सी गोवा से कोची, डी गोवा से दीव। आपका सही उत्तर है ए गोवा से दमन। कोंकण अथवा कोंकण तट भारत के पश्चिमी तट का पर्वतीय अनुभाग है। ये 720 किलोमीटर लंबा समुद्र तट है। कोंकण में महाराष्ट्र और गोवा के तटीय जिले आते हैं। इसकी शुरुआत महाराष्ट्र से लेकर गोवा के दक्षिणी तट और केरल के उत्तरी तट तक है। इसे कोंकण गोवा तट भी कहा जाता है। हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।